बचपन की वो प्यारी यादें जो हमेशा हमारे दिल में बसी रहती हैं। यह कहानी है दो बच्चों की, रोहन और पूजा की। रोहन और पूजा एक ही मोहल्ले में रहते थे। उनकी मित्रता बचपन से ही शुरू हुई थी। वे हमेशा एक साथ खेलते, पढ़ाई करते और मिलकर हर समस्या का हल निकालते थे। जैसे जैसे वक्त बीतता गया, उनकी दोस्ती में प्यार की रंगतें घुलने लगी। रोहन के दिल में पूजा के प्रति एक अनोखा एहसास होने लगा था। उसे पूजा की मुस्कान, उसके बातों में छुपी हुई खुशियां बहुत प्रिय थीं। एक दिन रोहन ने अपने दिल की बात पूजा से कह दी। पूजा भी रोहन के अनुभवों को समझ।